हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करूँगी आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे चिकन फ्राई बहुत ही टेस्टी और सिंपल तरीके से। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने आधा किलो चिकन लिया है, 500 ग्राम, इसे धो के साफ से वॉश कर लिया है। इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच डालिए, आधा छोटा चम्मच, ठीक है। साथ ही में इसमें डालेंगे हम टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालिए, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालिए और एक हाथ आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालिए। साथ ही में हम यहाँ पे डालेंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। ये होममेड काली मिर्च है, मैंने घर में ही इसे पीसा था मिक्सी में, तो वो मैं डाल रही हूँ। साथ ही में डालेंगे एक छोटा चम्मच चाट मसाला और चिकन के स्वाद अनुसार आप नमक डाल दीजिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक अंडा, एक अंडा तोड़ के डाल दीजिए और इन्हें जो है मिक्स कर लीजिए। सॉरी, यहाँ पे मैं कॉर्नफ्लावर डालना भूल गई थी, तो हम टू टे, टू टेबल स्पून जो है यहाँ पे कॉर्नफ्लावर डालेंगे। एक नींबू का रस डालना है, क्लिप वो शूट नहीं हो पाई इसलिए मैं आपको दिखा। डाल के जो है इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। मसालों को जो है आप अच्छे से मिला मिला के हर एक चिकन में लगा दीजिए ताकि हर एक चिकन में फ्लेवर आए मसाले के। अब इसे जो है अच्छे तरीके से मिक्स करके मैं इसे मैरिनेट करने के लिए आधे घंटे के लिए, देखिए मसाले अच्छे तरीके से मिक्स हो चुके हैं। अब इन्हें मैं साइड में रख देती हूँ। एक कढ़ाई ली है, उसमें तेल डाला है, तेल को गर्म करने रखा है। इस तरीके से आप हाथ ऊपर लगा के चेक कर सकती हो कि तेल गर्म हुए हैं या नहीं। आपको थोड़ा सा हल्का सा ऊपर आंच लगती है, धुआं लगता है गरम जैसा, तो मतलब हमारे तेल गर्म हो चुके हैं। तेल जब अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तब हम इसमें चिकन के एक एक पीस ऐसे डालेंगे और गैस की फ्लेम को अभी आपको लो रखना है, आप एकदम लो रखिए और सारे चिकन जो है डाल दीजिए। एक बार तेल को हाई फ्लेम पे गर्म करना है, तेल अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तब जो है फ्लेम को लो कर देना है। सारे चिकन के पीसेस आप इसी तरीके से डाल दीजिए और 10 मिनट के लिए इसे छोड़ दीजिए ताकि चिकन जो है हमारे अंदर तक के अच्छे तरीके से पक जाए। 10 मिनट के बाद देखिए मैं टर्न कर रही हूँ। आप जो है इसकी साइड टर्न कर लीजिए ताकि दूसरी तरह से भी पक जाए। 10 मिनट के बाद जो है हम क्या करेंगे, अब गैस की फ्लेम को हाई करेंगे और इन्हें जो है अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि जो हमारी चिकन जो है ऊपर से क्रिस्पी लगे। फ्लेम हाई करके जो हम फ्राई करेंगे तो उसका मतलब ये है कि जो हमारी चिकन ऊपर से अच्छे क्रिस्पी बने और अंदर से सॉफ्ट, ठीक है। तो इस तरीके से आप चिकन फ्राई कीजिएगा। देखिए यहाँ पे हाई फ्लेम पे मैं इसे एक दो मिनट के लिए पका ले रही हूँ। चिकन देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से हमारा फ्राई हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे।
देखिए सारे चिकन के पीसेस जो हैं इसी तरीके से मैंने निकाल लिया है और देख सकते हो आप, वाह कितना बेहतरीन ये फ्राई हुआ है। अब जो बाकी के चिकन हैं हमारे वो भी हम इसी ऑयल में डाल के उन्हें भी जो है सेम प्रोसेस से फ्राई कर लेंगे। ठीक है, आपको जो है चिकन को डालना है और तेल तो अच्छा गर्म करना है, उसके बाद में चिकन डालना है। चिकन डाल के जो है दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे रखना है ताकि चिकन अच्छे से पक जाए अंदर से। दस मिनट के बाद इसे साइड टर्न करना है, फिर फ्लेम को हाई करके दो तीन मिनट इसे और फ्राई कर लेना है। देखिए बाकी चिकन भी मैंने फ्राई कर लिए हैं, उन्हें भी इसी तरीके से फ्राई करके निकाल लिया है। चलिए अब मैं आपको प्लेट में निकाल के दिखाती हूँ। देख सकते हो आप, ये हमारा चिकन फ्राई जो है बनके तैयार हुआ है। उम्मीद करूँगी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। आप भी एक बार इस प्रोसेस से अपने घर में ज़रूर बना के देखिए। उम्मीद करूँगी आपको भी ज़रूर पसंद आएंगे।